Hello everyone, my name is Shivani Azad and आज हम कंटिन्यू करेंगे हमारा ज्योमेट्री और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the diagonals of a rectangle A B C D meet at O. अब देखो यहाँ पे मेंशन है कि हमारा को क्या लेना है, रेक्टेंगल लेना है, ठीक है। जब अगर एक क्वाड्रिलेटरल गिवन हो तो मैंने आपको बोला है कि डोंट मेक और डोंट ड्रॉ रेक्टेंगल और स्क्वायर, क्योंकि वो मिसकंसेप्शन क्लियर क्रिएट करेगा, है ना। तो पर यहाँ पे तो रेक्टेंगल ही गिवन है, तो यहाँ पे अपन रेक्टेंगल ड्रॉ करेंगे। जब तक मेंशन ना हो क्वाड्रिलेटरल कौन सा है, आप कोई भी एक रैंडम फिगर बना सकते हैं, राइट। तो the diagonal of a rectangle A B C D, तो ये देखो एक रेक्टेंगल बना ही लेते हैं हम। This is a rectangle and let us mark it as A B C D, A B C and D, right. अब यहाँ पे A B C D mark करा, मीट एट ओ, जो इसकी डायगनल्स है, the diagonals of a rectangle A B C D. Diagonal कौन सी होती है, जो अपोजिट वर्टेक्स को कनेक्ट करती है, राइट। तो यहाँ पे अपोजिट वर्टेक्स को कौन करने करेगा, यहाँ पे बी डी और यहाँ पे ए सी। तो अपन ने एक डायगनल ड्रॉ करी और ये एक पॉइंट पे मीट कर रहा है, दैट इज ओ। क्लियर, क्लियर है। अब बी ओ सी कितना है, 44 डिग्री। तो बी ओ सी, तो जो एंगल होता है वो बीच वाले एंगल पे होता है, तो दिस इज 44 डिग्री, ठीक है। देन ओ ए डी इज, तो ओ ए डी हमें ये वाला एंगल निकालना है, तो फिलहाल के लिए मैं इसको एक्स मान लेती हूँ ओ ए डी को, ठीक है ना। जो एंगल मेंशन होता है उसका बीच वाले एंगल की बात हो रही होती है। तो जैसे यहाँ पे बी ओ सी है तो यहाँ पे एंगल बी ओ सी, तो बी से ओ पे जाएंगे, ओ से सी पे जाएंगे, तो ये एंगल ओ इज 44 डिग्री, ठीक है। और ओ ए डी निकालना है। अच्छा, अगर अपन देखें तो एक्स कौन से एंगल ट्राइंगल का पार्ट है, ओ ए डी का। तो मुझे अगर ट्राइंगल ओ ए डी की ही बात करनी पड़ेगी, मुझे सारे एंगल भी ट्राइंगल ओ ए डी की निकालने पड़ेंगे अगर एक्स ओ ए डी में है तो, सही बात है। तो अब अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो मुझे एंगल निकालना है ओ ए डी में, तो 44 तो दिख ही रहा है, तो कहीं ना कहीं मुझे 44 का यूज़ करना ही पड़ेगा। तो अगर मैं यहाँ से अ-, अच्छे से ऑब्जर्व करूँ तो यहाँ पे एक इंटरसेक्टिंग लाइन दिख रही है। अगर इंटरसेक्टिंग लाइन हो रही है तो हमने एक बार पढ़ा है कि ये 44 होता है तो ये भी 44 होता है। Opposite angles are equal in intersecting line, और इनको क्या बोलते हैं हम, वर्टिकली अपोजिट एंगल। तो यहाँ से अगर ये 44 है तो ये भी 44 होगा वर्टिकली अपोजिट एंगल से। तो क्या मैं ये बोल सकती हूँ कि angle B O C is equal to angle D O A is equal to 44 degree. क्यों? क्योंकि ये होते हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल, हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, है ना, वर्टिकली अपोजिट एंगल, सही है, वर्टिकली अपोजिट।
क्लियर हो गई यहाँ तक बात। अच्छा अब है ना एक एंगल तो आ गया, अब एक और एंगल निकालने की ज़रूरत है या फिर कोई रिलेशन निकल जाए, तो अब वो कैसे निकलेगा। तो इस जगह अगर अपन अटक जाएं तो हमें नोन पता होने चाहिए। जब अगर रेक्टेंगल गिवन है तो इसकी प्रॉपर्टीज़ का यूज़ हमें करना पड़ेगा, ठीक है ना। इसकी प्रॉपर्टीज़ हमें याद होनी चाहिए और उसका यूज़ करना ही पड़ेगा, अदरवाइज़ ये क्वेश्चन दिक्कत करेगा, ठीक है। तो अगर ये रेक्टेंगल है तो रेक्टेंगल के सारे एंगल 90 होते हैं, सही बात है, पर 90 होके फिर कहीं ना कहीं मुझे तो ये वाला एंगल चाहिए ना, तो 90 का कहीं ना कहीं मुझे नहीं लगता कि यूज़ आ रहा है। अम, चलो फिर आगे बढ़ते हैं। और कौन सी चीज़ होती है कि साइड्स इक्वल होते हैं। अच्छा, साइड अपोजिट साइड इक्वल होते हैं, ये दोनों इक्वल होंगे, ये दोनों इक्वल होंगे, पर इसका भी मुझे नहीं लगता कि कोई यूज़ आ रहा है। सही बात है, ठीक है। और आगे कोई प्रॉपर्टी जो यूज़ में आ सकती है, तो एक प्रॉपर्टी है जो कि शायद है ना इतनी जल्दी स्ट्राइक नहीं करती, बट अगर मैं इस ट्रायंगल की बात करूँ तो इवेंचुअली मेरे को डायगनल्स दिख रही हैं, इसमें आधी आधी डायगनल्स दिख रही है। तो मुझे एक चीज़ पता है कि रेक्टेंगल्स की जो डायगनल्स होती है ना, डायगनल्स इक्वल भी होती है, diagonals are equal, diagonals are equal and bisect each other, वो इक्वल भी होती है एंड बाइसेक्ट भी करती है, ठीक है ना, बाइसेक्ट ईच अदर। तो इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है, मैं इसका मैं समझा देती हूँ, ये diagonals are equal and bisect each other, ठीक है। तो इसमें ये कह रहा है कि जो रेक्टेंगल होता है ना हमारा, ये जैसे ये रेक्टेंगल है तो इसकी डायगनल्स क्या है, दोनों इक्वल है, मतलब अगर ये पूरी की पूरी किसके बराबर है, ए के बराबर है, तो ये पूरी भी ए के बराबर है, दोनों डायगनल्स जो A B and C D हैं, ए बी यहाँ पे है, ए बी और इसको मैं सी मार्क कर देती हूँ, तो ए बी सी डी। तो इसमें ये कहने की कोशिश कर रहा है कि जो रेक्टेंगल होता है ना हमारा, तो उसमें क्या होता है कि ये वाला जो एंग यहाँ पे जो बनेगा A C equal to B D भी होगा, और ये जो पॉइंट है ना ओ, ये इन दोनों को बाइसेक्ट भी करेगा, मतलब बी डी को बाइसेक्ट करेगा और ए सी को भी बाइसेक्ट करेगा। तो बाइसेक्ट करने का मतलब होता है दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करना। तो अगर ए है तो इन दोनों को ए माना हुआ है, तो बाइसेक्ट करने मतलब ए को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करना, तो ए को दो पार्ट में डिवाइड करेंगे मतलब ये भी ए बाई टू हो जाएगा, ये भी ए बाई टू हो जाएगा, सिमिलरली ये भी ए बाई टू हो जाएगा और ये भी ए बाई टू हो जाएगा, मतलब ये दोनों इक्वल और ये दोनों भी इक्वल, और ये दोनों तो पूरे इक्वल हैं ही। तो अगर दो जो लेंथ है वो इक्वल है तो उनके हाफ भी इक्वल ही होंगे, ऐसा बोल सकते हैं हम। अगर दो लेंथ इक्वल हैं तो उनके हाफ भी हमारे क्या होंगे, इक्वल होंगे, सही बात है। तो मैं ये यूज़ कर सकती हूँ कि ठीक है, अगर ए बी मुझे पता है कि A C equal to B D होगा, तो मैं यहाँ से ये प्रॉपर्टी यूज़ कर रही हूँ, ठीक है ना। तो A C equal to B D होता है, diagonals are equal, diagonals are equal. और अगर मैं यहाँ से डिवाइड कर दूँ, divide by two, divide by two, तो यहाँ पे ए सी बाई टू, अगर मैं सेम नंबर से दोनों साइड डिवाइड करूँगी तो कोई फ़र्क तो आएगा नहीं, तो A C by two equal to B D by two होगा। तो यहाँ पे ऐसे भी लिख सकते हैं and bisect each other, bisect each other, मतलब कि दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करते हैं। तो अगर मैं ये बोल रही हूँ कि A C by two and B D by two equal है, तो ए सी बाई टू क्या होगा, ए सी का हाफ को मैं ओ ए लिख सकती हूँ क्या, ए सी के हाफ को क्या लिख सकती हूँ मैं, ओ ए, और बी डी के हाफ को मैं क्या लिख सकती हूँ, ओ डी। तो O A equal to O D आ गया इस सेंस में, तो ये दोनों इक्वल आ गए। तो हमने ये पढ़ा है कि अगर ट्रायंगल की दो साइड्स इक्वल होती है, अगर ट्रायंगल की दो साइड इक्वल होती है तो क्या होता है, ये वाली प्रॉपर्टी भी अपन पढ़ चुके हैं, थ्योरम पढ़ चुके हैं कि अगर दो साइड इक्वल होती है किसी भी ट्रायंगल की तो उसके अपोजिट एंगल भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो इसका अपोजिट बी हो गया, इसका अपोजिट सी हो गया। सिमिलरली अगर मैं इधर से देखूँ तो ये वाला एंगल इसके अपोजिट ये वाला एंगल दिख रहा है मुझे, और इसके अपोजिट ये वाला दिख रहा है। तो मैं ये कह सकती हूँ कि अगर O A equal to O D है तो angle O A D is equal to angle O D A होगा। क्यों, दोनों ही एक्स मान लेते हैं क्योंकि दोनों मैंने एक को एक्स माना हुआ है तो दोनों ही एक्स हो जाएंगे। क्यों, angle opposite to equal sides are equal, angle opposite to equal sides are equal, equal sides are equal, ठीक है ना, angle opposite to equal sides are equal. तो चलो, मतलब अगर ये एक्स है तो ये भी एक्स हो गया। अच्छा, ये तो एक ट्रायंगल के पार्ट है ना तीनों, अब ट्रायंगल के तीनों एंगल मिल गए और तीनों एंगल का सम किसके बराबर होता है, 180 के। तो यहाँ से हम ये कह सकते हैं, I rub this out over here, ठीक है। तो एक ये कह सकते हैं अपन कि in triangle O A D, in triangle O A D x plus x plus forty four equal to one eighty हो जाएगा। ये भी हम पढ़ चुके हैं, sum of angle equal to 180 होता है। तो 44 उधर जाके माइनस का हो जाएगा और x plus x two x हो जाएगा। तो 180 माइनस forty four will be what, तो यहाँ पे 140, 136 आ जाएगा। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, ये मल्टीप्लाई में तो दिया कि डिवाइड में, तो one thirty six by two कितना आ जाएगा हमारा, आ, टू सिक्स या ट्वेल्व, सिक्सटी एट डिग्री। तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ गई, sixty degree, sixty eight degree आ गई और ये हमारा आंसर आ गया, राइट। तो यहाँ से हमें ये चीज़ ध्यान रखनी है कि अगर कोई, अ, क्वाड्रिलेटरल मेंशन्ड है, जैसे maybe rectangle, maybe square, maybe anything, तो हमें उनकी प्रॉपर्टीज़ याद होनी चाहिए और कहीं ना कहीं वो यूज़ भी आएंगी।
क्लियर है? सो uh, so हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन है A B C D is a square and B C E is an equilateral triangle. अच्छा मैं इसको है ना यहाँ पे ड्रॉ कर लेती हूँ, एक स्ट्रेट फिगर बना लेते हैं इसका। तो क्या कह रहा है कि A B C D is a square, तो ए बी सी डी ये एक स्क्वायर है, ठीक है, और बी सी ई ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, बी सी ई ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, और फिर इसने ए ई को ज्वाइन करा हुआ है, ए ई को ज्वाइन करा हुआ है, ठीक है ना। और हमें क्या निकालना है, बी सी ई ये वाला एंगल निकालना है। बी कौन सा वाला एंगल निकालना है हमें, एंगल ए ई डी, तो ए ई डी मतलब ये वाला एंगल निकालना है, सही बात है, डन, ठीक है। तो इसको अपन एक्स मान लेते हैं फिलहाल के लिए। अब देखो ये भी क्या है, सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चन है। अब इसमें क्या होगा कि अगेन छोटा सा ही क्वेश्चन है हमारे पास तो, बट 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 एक चीज दे रखी कि A B C D square है और यहाँ पे बी ई सी एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो कहीं ना कहीं उनकी प्रॉपर्टीज का यूज हमें करना आना चाहिए, ठीक है। तो, अ, स्टार्ट करते हैं पहले स्क्वायर की प्रॉपर्टी से, ठीक है। तो सबसे पहले लिखाते हैं A B C D से स्क्वायर। अगर A B C D से स्क्वायर है बच्चा, तो कहीं ना कहीं इसकी प्रॉपर्टीज का यूज करके ही इसका आंसर निकालना पड़ेगा, क्योंकि और कुछ तो मेंशन है नहीं। तो ए बी सी डी की स्क्वायर की प्रॉपर्टी सबसे पहले कौन सी याद आती है कि ऑल साइड्स आर इक्वल, सही बात है। तो सबसे पहले कि मैं ये बोल सकती हूँ कि A B equal to B C equal to C D equal to D A होगा ही होगा, और सबको ए मान लेते हैं, तो सारी साइड्स इक्वल आ गई, क्योंकि स्क्वायर है, स्क्वायर की सारी साइड्स इक्वल होती हैं। तो ये दोनों सारी की सारी इक्वल होंगी, तो ये ए, ये ए, ये ए और ये भी ए। अच्छा ठीक है। अब दूसरी प्रॉपर्टी जो स्क्वायर से रिलेटेड हमें कहाँ याद आती है, तो सारे एंगल 90 डिग्री, क्लियर है। तो angle A is equal to angle B is equal to angle C equal to angle D equal to 90 degree, सारे एंगल 90 डिग्री है तो 90 डिग्री मार्क कर देते हैं। तो ये 90, ये भी 90, इसका मुझे कहीं ना कहीं दिक्कत नहीं कर रहा, और ये 90, अगर मैं यहाँ पे भी 90 ड्रॉ करूँगी तो वो डायग्राम क्लमजी कर देगा बस, अदरवाइज आप मार्क कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और ये 90 का साइन होता है बच्चा, ये जैसे ये स्क्वायर लगा हुआ है ना, that means it's a 90 degree, clear. चलो यहाँ तक बात हो गई। अब नेक्स्ट चीज़ दे रखी है कि B C is an equilateral triangle, तो B C E is an equilateral triangle, तो कहीं ना कहीं इसकी प्रॉपर्टी यूज़ करनी पड़ेगी। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल का नाम याद आते ही क्या क्या प्रॉपर्टीज याद आती हैं, तो कहीं ना कहीं ये याद आता है कि सारी साइड्स इक्वल, तो सारी साइड्स मतलब B C equal to C E equal to E भी होगा, सही है, सारी साइड्स इक्वल है। अच्छा मैंने बी सी को तो ए माना हुआ ही है ना, अगर बी सी मेरा ए तो मतलब सारी साइड्स भी ए ही होंगी, तो ये रही ए, तो ये भी ए, ये भी ए और ये भी ए, सही बात है। और क्या याद आता है कि सारे एंगल 90 डिग्री है, each angle is equal to 90 degree, तो angle B equal to angle C equal to angle E equal to 60 degree होगा, ठीक है ना। तो ये भी 60 होगा, ये भी 60 होगा और ये पूरा भी 60 होगा।
क्लियर? अच्छा, अब है ना, अब मेरे को क्या है, ऐसा ट्रायंगल ढूंढना है जिसकी हेल्प से मैं कहीं ना कहीं, अ, कोई ना कोई एक एंगल निकाल सकूँ या कुछ ना कुछ अपन अप्रोच कर सके। तो मुझे एक ट्रायंगल दिख रहा है ई बी ए, इतना सब करने के बाद में मुझे एक ट्रायंगल दिख रहा है ई बी ए, ये वाला मैं ऑब्जर्व कराती हूँ आपको। अगर मैं इसकी बात करूँ ई बी ए, तो इसकी दो साइड्स इक्वल हो चुकी हैं ऑलरेडी। अगर इसकी दो साइड इक्वल है, कौन सी कौन सी, B E equal to E A, दोनों ही तो ए के बराबर है, B E equal to E A, दोनों ही ए के बराबर ही तो है। अगर ये दोनों ए के बराबर हैं तो मेरे को तो एक चीज़, एक थ्योरम हमें आती है कि अगर दो साइड इक्वल है तो इनके अपोजिट एंगल भी इक्वल होंगे। तो इसका अपोजिट एंगल कौन सा होगा, बी ई का, तो बी ई का ये वाला एंगल है वाई, और इसका एंगल कौन सा है, ये भी वाई है, ठीक है ना। तो ये दोनों एंगल वाई होंगे, तो मैं यहाँ पे मार्क भी कर देती हूँ, ठीक है ना। अगर मैं मार्क करने की कोशिश करूँ यहाँ पे तो ये होगा कि B E A, angle B E A is equal to angle क्या हो जाएगा हमारा, बी ए ई, सही है। और मैं अपन रीजन क्या लेंगे, angle opposite to equal sides are equal, angle opposite to equal sides are equal, equal sides are equal. अगर एंगल इक्वल है, अगर साइड इक्वल है तो अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं, तो इनके अपोजिट एंगल अपन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है। अच्छा, अब इस ट्रायंगल में मेरे को तीनों एंगल कहीं ना कहीं समझ में आ गए, तो क्या मैं एंगल सम प्रॉपर्टी लगा सकती हूँ? तो बिल्कुल लगा सकते हैं। तो y plus y plus ninety plus sixty, ये वाला एंगल, ये वाला नाइन्टी हो गया और ये वाला सिक्सटी हो गया, तो ninety plus sixty equal to one eighty, तो ये कितना हो जाएगा टू वाई और ये प्लस वन फिफ्टी और इक्वल टू वन एट्टी, तो टू वाई इक्वल टू कितना आ गया वन एट्टी माइनस वन फिफ्टी, तो टू वाई इक्वल टू कितना आ गया थर्टी, और ये टू मल्टीप्लाई में तो दिया कि डिवाइड में थर्टी बाई टू इज फिफ्टीन, तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास में, फिफ्टीन आ गई। अच्छा, अब ये पूरा पूरा एंगल सिक्सटी है और ये एक्स प्लस फिफ्टीन है, तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो सिक्सटी में से फिफ्टीन माइनस कर देते हैं, तो ये पूरा एंगल सिक्सटी है, ये वाला एंगल पूरा सिक्सटी है और ये वाला एंगल फिफ्टीन है। तो अगर मुझे एक्स की वैल्यू निकालनी है तो एक्स की वैल्यू कैसे निकालेंगे, सिक्सटी में से फिफ्टीन माइनस कर देते हैं, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई फोर्टी फाइव डिग्री, और ये हमारा आंसर हो गया, राइट। सो आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा, जो कि बिल्कुल प्योरली नोन के बेसिस पे था कि आपको अगर कोई क्वाड्रिलेटरल मेंशनड है स्पेसिफिकली तो कहीं ना कहीं उसकी प्रॉपर्टीज आपको यूज़ करनी है, राइट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The angles of a polygon are in the ratio two ratio four ratio five ratio six ratio six ratio seven. Okay, the difference between the greatest and the least angle of a polygon. अच्छा, जब भी रेशियो में गिवन होता है हमें पता है कि उसको एक्स से मल्टीप्लाई कर दो, तो चलो ठीक है, फर्स्ट एंगल कितने हो गया, फर्स्ट एंगल कितना हो गया, टू एक्स हो गया। सेकेंड एंगल कितना हो गया, फोर एक्स हो गया, थर्ड फाइव एक्स हो गया, फोर्थ सिक्स एक्स हो गया, फिफ्थ अगेन सिक्स एक्स हो गया, सिक्स्थ अगेन सेवन, ये सेवन एक्स हो गया, ठीक है ना। ये कितना हो गया हमारा, सेवन एक्स हो गया, ठीक है। तो मतलब मुझे एक चीज़ समझ में आ गई कि छः एंगल है। अब छः एंगल कौन से पॉलीगन के होते हैं, हेक्सागन के, सही है। छः साइड्स हैं, मतलब एंगल छः है तो छः एंगल तो हेक्सागन के होते हैं ना, ठीक है ना। एक दो तीन चार पाँच छः, ये कहीं ना कहीं हेक्सागन है। रेगुलर हेक्सागन नहीं है माना, पर हेक्सागन तो है। तो ये वाला एंगल टू एक्स हो जाएगा, ये वाला एंगल कितना आ जाएगा फोर एक्स, ये वाला एंगल कितना आ जाएगा फाइव एक्स, ये सिक्स एक्स, ठीक है, ये भी सिक्स एक्स और ये सेवन एक्स, ठीक है। तो ए बी सी डी, तो मुझे ये तो समझ में आ गया कि कौन सा पॉलीगन है, हेक्सागन है। अच्छा, अब बात ये आती है कि अगर मुझे इसके एंगल सम पता चल जाए कि हेक्सागन का एंगल सम कितना होता है, चाहे एंगल इक्वल हो या ना हो, एंगल सम तो सेम रहेगा, सही है। सम ऑफ एंगल्स तो सेम रहेगा। सम ऑफ एंगल ट्रायंगल का 180 होता है, क्वाड्रिलेटरल का 360 होता है, तो अपन डायरेक्टली यूज कर लेते हैं। पर हेक्सागन का कहीं ना कहीं दिक्कत करता है ना, हेक्सागन का इतना कैसे याद होता है, तो कहीं ना कहीं अपन यूज़ कर सकते हैं। तो दो तरीके हैं कि अपन, अ, एंगल सम, एंगल सम निकाल सकते हैं। तो एंगल सम निकालने का एक तरीका तो मैं आपको बताती हूँ। जैसे ये हेक्सागन है, ठीक है, तो इसको क्या करो, अ, नॉन ओवरलैपिंग ट्रायंगल में डिवाइड करने की कोशिश करो। तो नॉन ओवरलैपिंग मतलब जो एक दूसरे से ओवरलैप ना करे, तो एक वर्टेक्स ले लो कोई भी, तो इससे एक ट्रायंगल ये हो गया, एक ट्रायंगल ये हो गया, एक ट्रायंगल ये हो गया, चार ट्रायंगल बन गए। अब ट्रायंगल का एंगल सम प्रॉपर्टी तो पता है हमें कितनी होती है, 180 डिग्री। तो ये ट्रायंगल फॉर्म करा तो इन सब का, इन तीनों का एंगल 180 सम, इसका भी सम 180 होगा, इसका भी सम 180 होगा और इसका भी सम 180 होगा। तो टोटल कितने हो गए, 180 प्लस 180 प्लस 180 प्लस 180 कितना हो जाएगा, 720 डिग्री। तो एंगल सम ऑफ इक्वल ये हेक्सागन कितना होता है, 720 degree. Angle sum of hexagon equal to कितना होता है, 720 डिग्री। तो सबसे पहला तरीका तो यही है जो बेसिकली हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। दूसरा तरीका क्या है कि हमारे पास में एक डायरेक्ट फॉर्मूला भी होता है। हमारे पास क्या होता है, एक डायरेक्ट फॉर्मूला भी होता है। तो वो फॉर्मूला भी बता देती हूँ। तो sum of all the angles of a polygon, sum of all the angles of a con of a polygon. तो पॉलीगन का अगर सम ऑफ एंगल की बात करें तो n minus two into one eighty degree, n minus two into one eighty degree. N क्या होती है, नंबर ऑफ साइड्स या नंबर ऑफ एंगल, जो भी आप कहना चाहें। तो एन क्या होती है, नंबर ऑफ साइड्स, ठीक है ना। तो कितनी साइड्स हो गई, छः, हेक्सागन है, सिक्स साइड्स है, तो एन की जगह क्या डाल दो, सिक्स। तो six minus two into one eighty degree, तो सिक्स माइनस टू कितना होता है, four, four into one eighty degree equal to seven twenty. तो इससे भी सेवन ट्वेंटी आएगा, आप कोई भी मेथड यूज़ कर सकते हैं, मेथड वन, मेथड टू, जो आप कहना, जो भी करना चाहे। तो एंगल सम प्रॉपर्टी आ गई तो इनका सम करके सेवन ट्वेंटी के बराबर कर देते हैं, सिंपल। तो अगर मैं इन दोनों सबका सम, अ, सेवन ट्वेंटी के बराबर करती हूँ तो I remove this part over here. I hope ये बात क्लियर हो गई होगी आपको, ठीक है ना। अम, ठीक है, ये हटा देते हैं और I guess ये पार्ट भी आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो अगर ठीक है, I rub this part over here, ठीक है। चलो, तो अगर अब, अब अपन बात करते हैं यहाँ पे, तो इन सब का सम सेवन ट्वेंटी के बराबर कर देते हैं, तो two x plus four x plus five x plus seven x plus six x plus six x is equal to seven twenty हो जाएगा। अच्छा, कितने हो गए? Two plus four six, six plus five eleven, eleven plus seven eighteen, eighteen plus twelve, thirty x. तो thirty x is equal to कितना आ गया? सेवन ट्वेंटी। तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? सेवन ट्वेंटी बाय थर्टी। तो ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, और ये कितना आ जाएगा? ट्वेंटी फोर। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? ट्वेंटी फोर डिग्री, सही। तो एक्स की वैल्यू ट्वेंटी फोर आ गई। तो difference between the greatest and the least angle of a polygon, सबसे बड़ा एंगल और सबसे छोटा एंगल का डिफरेंस निकालना है। तो सबसे बड़ा एंगल मुझे दिख रहा है सेवन एक्स है और सबसे छोटा एंगल टू एक्स है, तो seven x minus two x करना है। तो seven x minus two x कितना आ जाएगा? फाइव एक्स, और एक्स की जगह वैल्यू डाल देंगे तो five into twenty four that is one twenty degree, और ये हमारा आंसर आ गया। क्लियर है? तो I hope ये क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा। सो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है A B C is a right angle triangle at B equal to ninety degree. अच्छा, तो ये कि राइट एंगल ट्राइंगल है A B C, A B C, ठीक है। अगर ये राइट एंगल ट्राइंगल है बी इक्वल टू नाइन्टी डिग्री और ये कह रहा है कि B D E F is a square, तो बी डी, ये डी है, अ, यहाँ पे डी मान लेते हैं, यहाँ पे ई मान लेते हैं और यहाँ पे एफ मान लेते हैं। तो B D E F is a square, ठीक है। अगर स्क्वायर है तो इसकी सारी प्रॉपर्टीज आप ऐसे ही लिखते हुए चलो, ठीक है ना, मार्क करते हुए चलो। तो स्क्वायर की सारे, अ, साइड्स क्या होती हैं? इक्वल होती हैं। तो if A B C D is a square, तो ए यहाँ पे क्या है? बी डी ई एफ, अम, ये रब कर देते हैं। अब क्या लिखा है कि B D E F, B D E F, B D E F is a square, ठीक है ना। अगर बी डी ई एफ हमारा स्क्वायर है तो इसकी सारी प्रॉपर्टी हमें देख देते हैं और मार्क भी कर देते हैं कि तीन सारी साइड्स इक्वल होती है। सबसे पहले तो B D equal to E F is equal to, uh, B F is equal to E D equal to X, सबको एक्स मार्क कर देते हैं। ये भी एक्स है, ये भी एक्स है, ये भी एक्स है और ये भी एक्स है, ठीक है ना। और सारे एंगल 90 डिग्री होते हैं वो भी मार्क कर देते हैं। तो angle B equal to angle D equal to angle E equal to angle F, ये सारे भी एंगल कितना है 90 डिग्री के बराबर है, सही है। ये जो चीज़ पता थी वो मार्क कर दी। अब आगे बढ़ते हैं। तो B E perpendicular to A C है, तो बी ई यहाँ से अगर मैं बी ई ड्रॉ करूँ तो ये परपेंडिकुलर टू ए सी है, परपेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री बना रहा है, बहुत क्लियर बात है। तो ये 90 डिग्री बना रहा है तो मेजर ऑफ डी ई सी, तो डी ई सी मतलब कि हमें, मतलब कि हमें क्या करना है, डी ई सी मतलब ये वाला एंगल निकालना है, ठीक है ना, ये वाला एंगल निकालना है, तो इसको ए मार्क कर देते हैं, सही है, ठीक है। तो एंगल डी ई सी ए है, मार्क कर भी दिया। अच्छा अब इस पे ध्यान देते हैं अपन थोड़ा सा, ठीक है। तो अगर ये ए है और ये पूरा 90 है तो ये 90 माइनस ए होगा, सही बात है, ये 90 माइनस ए होगा, ठीक है। अब अगर मैं ध्यान दूं तो ये नाइन, इस वाले ट्रायंगल में ई बी डी, देखो ये पूरा 90 है ना, तो 90 ए, आ, ए 90 माइनस ए और 90 का, ये तीनों का पेयर होता है, हमेशा याद रखना, क्योंकि देखो सम 180 होना चाहिए या सम 90 भी होगा तो भी पेयर चलेगा। तो ये 90 है तो एक ए है तो ए हटाना पड़ेगा तो माइनस ए, और एक 90 लाना है तो 90, तो ए से ए कैंसिल हो जाएगा तो 90 आ तो गया। और अगर ये 90 है तो ये वाला भी मेरा ए होगा और ये वाला मेरा नाइन, ये वाला, चलो इसको मैं 90 माइनस ए मान लेती हूँ, ठीक है ना। इसको क्या मान लेते हैं, ये वाला, इसको मैं एक मिनट रब ही कर देते हैं, बाद में इसको ऑब्जर्व कराऊंगी मैं आपको, अच्छे से ऑब्जर्व कराऊंगी, इसको छोड़ देते हैं। अच्छा चलो देखो, अगर ये ए है, ये 90 है, ये वाला 90 है, तो ए ए है, ये 90 है, तो ये 90 माइनस ए होगा कि नहीं होगा, मानते हो ये बात, क्योंकि मैंने अभी पेयर बताया कि ए 90 और 90 माइनस ए का पेयर होता है। अब अगर मैं ये ट्रायंगल ऑब्जर्व कराऊँ E D B, triangle E D B, तो ट्रायंगल ई डी बी में E D equal to B D है, सही बात है, दो साइड्स इक्वल हो गई, ये एक्स ये भी एक्स, दोनों साइड्स ऑफ स्क्वायर ही तो है, तो इनके अपोजिट एंगल भी इक्वल होंगे। तो इसका अपोजिट एंगल ई डी का अपोजिट एंगल कौन सा हो जाएगा, ई डी का opposite angle angle E B D हो जाएगा, एंगल ई बी डी, और इसका अपोजिट एंगल क्या हो जाएगा, बी डी का एंगल बी ई डी, तो एंगल बी ई डी, दोनों को अगर बी ई डी तो मैंने 90 माइनस ए माना हुआ ही है, तो ये भी 90 माइनस है और ये भी 90 माइनस ए, सही बात है। अब इन तीनों का सम कर लो बस, सही है। तो E B C, in triangle E B C, angle अगर मैं इसका बात करूं ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, पूरा 90 हो जाएगा। तो in triangle E B C, in triangle E B C, इन सब का सम 180 के बराबर होता है। तो ये 90, ये वाले का क्या होगा 90 माइनस ए, ये वाला भी कितना होगा 90 माइनस ए, और ये वाला कितना होगा 180 के बराबर हो जाएगा। तो 90 प्लस 90 प्लस 90 कितना हो जाएगा 270, और माइनस ए और माइनस ए कितना हो जाएगा minus two A is equal to 180। ये प्लस का है तो उधर जाके माइनस का, तो 270 माइनस 180 हो जाएगा, और ये टू ए, तो 270 माइनस 180 कितना हो जाएगा 90, 90 इक्वल टू टू ए, तो ए की वैल्यू क्या आ गई 90 divide by 2, that is 45 degree. तो ये कितना आ गया 45 डिग्री। तो यही तो पूछा था, तो ए ही तो माना था डी ई सी को, तो angle A equal to 45 degree, ठीक है ना। तो ये डी ई सी की वैल्यू हमें आ गई। ऑलराइट, सो आई होप ये वाला क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा और आज की क्लास भी आपको क्लियर हुई होगी। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Thank you so much.